काम्यावी का मूल मंत्र क्या होता है आपको बता दें कि सिच्छा स्वास और रोजगार यह मुख्य तोर पर सामाजिक छेत्र में जिसने भी इसको ग्रहन किया वह आगे बढ़ गया मेरे साथ मैं इस समय मौझूद है राष्टी लोगदल से आग्रा ग्रामी विधान सवा से विधान सवा का चुनाव लड़ चुके हैं महिश जाटव और जो एक काम्यावी का सूत्र कहें लोगों को प्रोसान देने का आप निरंतर काम कर रहे हैं चाहे वो खेल से जुड़े विशय पर बेटी ओं की बात करें तो उनको प्रोसान के तौर पर उनको प्रोसान रासी देना को या उनके Kathis जाटव शुनाब के बाद में Ne09 आग्रा ग्रामी विधानसवा में सक्री नज़र आ रहे हैं मैं उन्हीं से जालूँगा कि क्या कुछ रास्टी लोगदल के जो सीर से नेत्रत हैं उनसे आपको किस तरह का एक कारे करने की स्ट्रक्शन दिये गया है संदेज दिया गया है बहुत बहुत धन्यवाद भाई साब मैं सबसे पहले तो आप से सुरुवात करूंगा कि विधानसवा चुनाव के बाद में जिस तरीके से आपने आपने आपको तैयार किया क्योंकि आदमी कई ना कई तूट जाता है एक चुनाव कोई भी हरता है या पिर चुनाव में हतास होती है हरने के बाद में लेकिन आपने फिर भी तैयार करके रखा आपने आपको और स्टैंड करते हुए आप छेत्र में निरंतर भ्रमल कर रहे हैं कैसे देखते पूरी चुनाव देखिए चुनाव हरना जीतना एक सक्के के दो पहली होती है मैं लगातार चाचार वार सारी चीजें तो हम लोग को पता है और तूटने की कोई बात नहीं होती है यह जनता जनादले हम लोगों के बीच गहें और हमने अपनी बात जन जन तक पहुंचाने का काम किया हमने हर आदमी को हर भ्यक्ति तक हम पहूंचे जो बरतमान में हमारे खिलाब जो जीती हैं वो कई पहुंची भी नहीं मगर एक जूट की जीत हुई और सच्चा ही हार गई भाजपा की जीत का सूत्र क्या मानना है किस आधार पर क्योंकि उस दिन आपके त्यागी जी भी आये थे उन्होंने कहा कि और शिलिंग मंदिर जिश्थ यह सिर्फ असमय भाजपा का मूलमंत्र है कैसे देखते इस बेहन को देखिए भाजपा इस तो में , संके पूरे प्रदेश के पुर्देश के अंदर जो प्रदेशाओं करने लगे और जो मुसल्मान उनके खिलाब पतानी क्यों ऐसा महल बना के रखा है कि मुसल्मानों के खिलाब बोटिंग करने का काम कर रहे हैं तमाम लोग हैं और वो भारती जनता पालिटी की बातों में भश जाते हैं और दूसरा एक रासन जो रासन के नाम पर जो फिरी चावल गयूं चना रिफाइंड नमक देने का काम किया देखी हमारे भारत देश के प्रदान मंत्री जी पहले नमक देते हैं और फिर कहते हैं नमक खाया है अलाल करोगे कि नहीं करोगे तो यसी चीज़े हैं और हिंदू बड़ा भावक होता है बड़ा लचीला इसका मन होता है और यह भावनाओं बेजाता है आपने कहा एक सवा कहा कि पूजा मैं भारतियंता पार्टी के लोगों को उल्जा लिया गया पूजा करने लगे क्यों आप नहीं करते पूजा नहीं मैं करता हूँ मैं बहुत बड़ा वक्त हूँ मैं क्यों को दुनिया देख अगर धर्म का प्रचार कोई कर रहा है तो उसे रोकना क्यों नहीं हम कब कह रहे हैं रोकना मगर दूसरे धर्म का भी सम्मान करना चाहिए हम यह कहते हैं हम अपने मेरे अंदर आसता है मैं अपने इस्ट को मानता हूँ मगर मेरा साथ ही है दूसरा वो दूसरे को मान रहा है तो उसमें क्यों आप विवदान डालने का काम कर रहे हैं। आपको लगता है कि भारतियंता पार्टी इसी सूत्र के आधार पर निरंतर जीत रही है। बिल्कुल सही बात है। यह ठीक है गलत है ने गलत है विल्कुल। आप देखिए मैं कहना चाहता हूं आपके टीवी चैनल के माध्यम से हम बहुत अच्छी बात है कि हमें एक हिंदू राष्ट बनाने की बात करते हैं। पहले एक गाउं या एक सहर हिंदू बना करके देख लीजिए जहां से अधर लोगों को बिल्कुल निकाल करके और फिर उसकी तरकी देखिए आपको फर्क मालूम पड़ जाएगा। जब तक सारे लोग नहीं होंगे जब तक गुल्दस्ते में सभी तरह के फूलना होते होंगे तब तक वह गुल्दस्ता अच्छा नहीं लगा हिंदू राष्ट बनाने की कल्पना और उसको किस नजरिये से आप देख रहे हैं क्योंकि वह कहते हैं कि धर्मा और संस्क्रति क करीव 7-800 साल अंग्रेजियों को सासन राथ 200 साल कि हमारे देश के हमारा जो धर्म ता कभी पीछे चला गया है हम लोगों की धर्म में आस्था रही और मैं बताना चाहता हूं आपके माध्यम से कि धर्म को बचाने के लिए हमारे लोगों ने आउती दी मैं मैं जी आपसे ए ग्यानवापी में और शिवलिंग खास करके ज्यादा चल रहा है तो एक राश्टी लोगदल के नेता होने के नाते या फिर हिंदू होने के नाते आपका विचार क्या है वो शिवलिंग है या सिर्फ भबारा है देखिए मैंने देखा नहीं है आपने इतना जल्दी ग्यान और उननीस में जो प्लुवामा कांट हुआ था जहां हमारे 40 जवान साहिद हुए उसमें आज तक क्यों नहीं बहुत दोसी पकड़े गए जिनकी किनकी गलती थी कैसे होँआ पर 300 किलो आईडी एक्स पहुंचा क्या यह सी यह मुद्ध है या ग्यान वापी मुद्ध है हमा पार्टी की तरफ से कोई वैसा बयान तो आया नहीं जैसे मोधी जी ने कोई बयान दिया हो या योगी जी ने देखिए यह सारी चीज़ें यह उपर भारती जंता पार्टी के लोगों के सारे पर हो रही है पूरे देश के अंदर हो रही है आप को कि इदिका मज grenade की बात करते हैं घान बापी मजड की बात करते हैं अभी अभी नया एक चलाथा लोग। पर जो अजमेज शरीफ हैं, वहाँ पर भी सर्च करेंगो, वहाँ पर स्वास्त की निसान मिलें, ये क्या चीज़ हो रही है? सिर्फ राजनीती धर्म के नाव? सिर्फ राजनीती है, हमारे लोगों को बलगलाया जा रहा है, सरकार नौजमानों को रोजगार नहीं दे पाई, इस समय देखिए, भोकमरी में हमारा देश, आज बंगला देश से भी नीचे है, बंगला देश एक छोटा सा देश है, और जो पाकिस्तान से अलग हुआ था, आ आज लाज हमें 288 में 200 देशों की लिस्ट में, आपको लगता है, केजरिवाल दिल्ली में बिजली फ्री देने की बात करते हैं, तमाम और बी जो सुविधाएं वो फ्री देने की बात करते हैं, ऐसा देश भुकमरी की तरब ज्यादा बढ़ेगा, या फिर उननती की तरब ज्यादा बढ़ेगा देखिया मैं फ्री के पच्षम नहीं है छोगों को मैनत करनी चाहिए और अपना देश में योगदान करना चाहिए मैं परसनली में सोच है बाखी कौन क्या कर रहा है इसके कूली अच्छा अब पिर आपके विश्य पर आता हूं, अभी मेट्रोाघ्रा की बात है, मेट्रो की बात चल रही है, विजली घर पर आपने अपने इसाब से ग्यापन भी देने का काम किया है आप डाटेउ अंबेट गर के नाम से बिजली घर जो भी है मनका मेश्वर मंदिर के नाम से स्टेस्टून गर रखा जाना है तो आप कह रहे हैं कि बिढके पूरी बात है क्षॉए 11 बदायक रहे बरत्मान में। पूर मंत्रे रहे माने जीयास दर्मेश साहब उन्होंने एक प्रस्थाव दिया विधानसवा में कि जो बिजलिगर चौरा है यहां पर जो मंदर वो मैट्रो स्टेसन बनेगा उसे मनका मेश्वर के नाम से इसका नाम रखना चाहिए हम भी आस्तावान है हम किसी के ब्रोद न आप नाम से था है भीमराव अमीटगर जी की नाम से वहां पर आसे 40-50 साल पुरानी मूर्ती लगी हुए इस चौक का जो चौक पर यहां पर इस्टेसन बने उसका नाम अमीटगर चौक के नाम से होना चाहिए यह अमिटगर इस्टेसन के आँ आप मेटगर मैट्रो इस्ट करना है कि आप निरंतर छेतर में अपने दोड़ लगा रहे हैं कोशिश कर रहे हैं जनता के बीच में जाने का काम कर रहे हैं चुनाब के बाद से कि आपके सीर्ष नित्रत रास्चे अद्यश्य आपके जन चौदरी साफ क्या कुछ निर्देश आपको दिये गए हैं जिससे के लोगसभा की तैयारी हो सके लोगसभा में आप अच्छे स्तर पर माजन से आगया से देखिए मैं में चुनाब हारने के बाद मेरी लगवक हमार सीर्ष नित्रत से माननी जैन चौदरी जी से मेरी तीन बार मुलाखात हो चुकी है उन्होंने कहा मुझसे मुझे होसला अब जाई की कि घवड़ाने की जरूत नहीं है चुनाब में भी हराम चुनाब में हार जीत लगी रहती है आप नेंतर लोगों के बीच रहिए और काम करिए आगे मौखा में दूसरा हमारा मुझे कहा परसनली कि हम लोग राष्टान चुनाब में राष्टान चुनाब आने वाला है विदान सबाका उसमें हम लोग चुनाब लड़ेंगे और वहां की तैयारियां देखी है तो मैंने ठीक है भरतपुरों साइट की वेल्ट मे जिम्मेदारी दी जाएगी साइट तो मैं अवश्यों रहूंगा जुम्मधारी नहीं दी भी जाएगी तब येक राष्टी लोगतले कार्यकरता की तौर पर वहां जा कि चेत्र में काम करने काम करूं अभी कोई पद ले रखा है नहीं कोई पद नहीं है मेरे पास अभी मै स्थरफ पूर प्रत्याशियों बरतमानों जिला पंचाइद में मरों जहिन चोधरी की नाम से ही बस सिर्पुनों ने कह दिया तो आप फिल्ड में जी विकुल हम छेतर में रहते हैं और हमारा अर्थनीव से चरशा करने के लिए बहुत अच्छी है बहुत बहुत धन्यवा थे हलांके प्यार भी जनता का आपको पहले प्रतम द्रेश्ट्या काफी आपको प्यार मिला और लोगों की परिशानियों में भी आप निरंतर जाने का काम कर रहे हैं यह सीर्स नेतरत्व का कहना है कि आप निरंतर छेतर में रहे क्योंकि चुनाव में हार और जीत मैसे दो सोच के साथ मैं मैस कुमार जाटव अपने छेत्र में जाते रहें और लोगों की परिशानिया के सुख दुख में सरीक होते रहें कैमरी पीछार अरेन बगेल मैं करतार सिंग बगेल अर्थ न्यूज कैमरी तक वरेन वो रहें जाते रहें जाते हैं